हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपके समक्ष एक और योग लेकर आया हूँ और यदि इस प्रकार का योग किसी लड़के या लड़की की कुंडली में है तो अभी से ही जाग जाएँ, अन्यथा फिर या तो शादी हो ही नहीं पाएगी या बहुत देरी हो जाएगी। क्योंकि इस योग के प्रभाव से, आज जो योग बता रहा हूँ, इस योग के प्रभाव से हमने समस्या देखी है, वैवाहिक जीवन में भी समस्या देखी है, विवाह के बाद भी, और विवाह अगर नहीं हो रहा है तो भी बहुत बड़ी समस्या है। यहाँ तीन प्रकार की स्थितियाँ बनती है इस योग के प्रभाव से। या तो ऐसा जातक ओवर कॉन्फिडेंस होगा, पूरा विश्वास होगा कि शादी तो आराम से हो जाएगी क्योंकि मेरा पैकेज भी बहुत अच्छा है, मैं अच्छा कमा रहा हूँ, सब कुछ बढ़िया है, तो देरी हो गई है लेकिन फिर भी शादी तो हो जाएगी, पहली चीज़। दूसरी बात, जब भी विवाह की बात करते हैं व्यक्ति चिड़चिड़ा होता है। परिवार में अगर विवाह की बात करते हैं तो व्यक्ति चिड़चिड़ा होगा, विवाह के लिए एकदम तैयार नहीं होगा, गुस्सा आएगा, ऐसी स्थिति भी बन सकती है इस योग से। और एक स्थिति ऐसी है कि व्यक्ति आनाकानी करेगा, विवाह के लिए तैयार नहीं होगा, या बार-बार रिश्ते तो आ रहे हैं लेकिन मना कर देगा और कुछ अच्छा ऑप्शन मिल जाए उस पर ध्यान देगा। कहने का तात्पर्य, वह व्यक्ति बार-बार मिलान आ रहा है, चाहे लड़की है लड़का है, मिलान आ रहा है लेकिन उसको छोड़ देगा और सोचेगा कि और कोई अच्छा मिलान आ जाए, और कोई अच्छा पैकेज वाला लड़का या लड़की मिल जाए, या और कोई अच्छी स्थिति मिल जाए। इस चक्कर में विवाह में देरी होती चली जाएगी और उम्र कितनी हो जाएगी, तीस साल से और ज़्यादा, बत्तीस साल, तैंतीस साल, पैंतीस साल, छत्तीस साल। तो ये सब स्थितियाँ हमने इस योग में देखी है। तैंतीस साल, चौंतीस साल होने के बाद भी शादी नहीं हो पाएगी। तो इस योग को कैसे देखें, कैसे समझें? तो यहाँ पर सबसे पहले तो एक कुंडली देखें। इस कुंडली में मैंने सभी भावों के नाम लिखे हैं, तो आप इस कुंडली से यह समझ सकते हैं कि किस भाव को क्या कहते हैं। सप्तम भाव कौन सा है, लग्न कौन सा है, पंचम कौन सा है, ये नाम बिल्कुल फिक्स हैं। हर भाव के नाम फिक्स होते हैं, उसमें कोई बदलाव नहीं होता है। हाँ, उसमें राशि अलग-अलग, अंक अलग-अलग हो सकते हैं। अब हम उस योग को समझेंगे जिस योग से ऐसी समस्या आती है। और यदि आपके परिवार में भी, मान लीजिए पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, तो संतान की कुंडली में ऐसा योग है तो अब देरी बिल्कुल ना करें। लेकिन एक बात और नोट कर लें, यदि संतान की इच्छा ही नहीं है विवाह की, मान लीजिए कोई लड़का है लड़की है, उसकी कुंडली में ऐसा योग है और शादी की इच्छा ही नहीं है, तो मेरे हिसाब से ज़बरदस्ती बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ऐसी स्थिति में फिर बाद में जाकर और समस्या बढ़ जाती है। तो इच्छा हो तभी विवाह करें, इच्छा नहीं है तो छोड़ दें।
आपके सामने एक कुंडली है, कर्क लग्न की कुंडली है, सप्तम भाव में मैंने शनि लिखा हुआ है। केवल इस स्थिति को आप देख लें एक बार, ध्यान से इस योग को देख लें। देखिए, कर्क लग्न की अगर कुंडली है तो कर्क लग्न का सीधा संबंध है मन से, विचारों से, ज़्यादा सोचना, ज़्यादा विचार करना। सबसे पहली स्थिति तो यहीं से पता लग जाएगी। यदि व्यक्ति ज़्यादा सोच रहा है, ज़्यादा विचार कर रहा है तो समस्या और ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि कर्क लग्न का सीधा संबंध है चंद्रमा से। चंद्रमा मन का कारक है। शनि सप्तम में होगा तो लग्न को देखेगा, सीधा व्यक्ति को प्रभावित करेगा। इस कुंडली में शनि वैसे भी शुभ नहीं होता है, और आप देख रहे हैं कि शनि तो अपनी राशि पर ही बैठा हुआ, फिर विवाह में देरी क्यों करेगा? क्योंकि शनि सप्तम में बैठा हुआ। लड़की की कुंडली में है तो संतान होने में भी देरी, शनि सप्तम में है तो संतान संतान होने में भी देरी। और मान लीजिए शनि की ही दशा है और खाना पीना व्यवस्थित नहीं है तो शरीर में रोग भी, शनि की दशा में, शनि की दशा अगर चल रही तो रोग भी बढ़ेंगे। पेट में पेट में समस्या, संतान होते समय समस्या, पथरी के रोग, यूरिनरी रोग आदि समस्याएँ हमने देखी है। लेकिन अब यहाँ पर एक बात और है कि सप्तम भाव को अगर हम विवाह के मामले में देखते हैं तो सप्तम से सप्तम लग्न को देखना भी बहुत ज़रूरी है। तो इस कुंडली में चंद्रमा को भी देखना बहुत ज़रूरी है। अब सबसे पहले तो यह नोट कर लीजिए कि सप्तम में शनि है और शनि वक्री अवस्था में है तो स्थिति ज़्यादा ख़राब हो जाती है, विवाह में देरी होती चली जाएगी, आप संभल ही नहीं पाएंगे, रिश्ते तो आएंगे फिर भी काम नहीं हो पाएगा। और यदि कुंडली में चंद्रमा भी लग्न में देखें आप, चार नंबर लिखा हुआ है, कर्क लग्न की कुंडली है, चंद्रमा भी कुंडली में शनि के साथ बैठा हुआ है या तो या शनि की दृष्टि है। शनि की दृष्टि मैं पहले ही कई वीडियो में बता चुका हूं कि शनि की दृष्टियां कौन-कौन सी होती है। शनि मान लीजिए यहाँ बैठा हुआ है सप्तम भाव में, जैसा कि आपको दिख रहा है, तो चंद्रमा यदि लग्न में बैठा हुआ है, कर्क राशि है व्यक्ति की, या मीन राशि है, नवम भाव में बैठा हुआ चंद्रमा, या इस कुंडली में चंद्रमा चौथे भाव में बैठा हुआ है तुला राशि पर, तब शनि की दृष्टि पड़ेगी। तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि, ऐसी स्थिति में चंद्रमा भी शनि की दृष्टि में है और सप्तम में शनि भी है, तो लग्न का स्वामी भी पीड़ित अवस्था में और सप्तम भाव में शनि बैठा हो, वक्री है, तो और बड़ी दिक्कत। अब यहाँ एक बात और बारीकी से समझने की है कि राशि तो हम देखते ही हैं, हर राशि में तीन नक्षत्र भी होते हैं, उनको भी समझना बहुत ज़रूरी है। नक्षत्रों का भी बड़ा प्रभाव है, क्योंकि हर नक्षत्र का अलग-अलग देवता भी है, अलग-अलग स्वामी भी है। शनि अगर मकर राशि पर सप्तम भाव में बैठा हुआ है तो मकर राशि का मतलब हुआ कि इस राशि में तीन नक्षत्र होते हैं।
उत्तराषाढ़ा, श्रवण और धनिष्ठा, ये तीन नक्षत्र मकर राशि में होते हैं। तो शनि इनमें से ही किसी नक्षत्र पर होगा। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में हुआ अगर शनि सप्तम भाव में, तो व्यक्ति में कॉन्फिडेंस के आधार पर कह सकते हैं कि वह पहले से ही विचार कर रहा है कि मेरी शादी तो हो जाएगी, मैं पढ़ा लिखा हूँ, कोई कमी नहीं है, ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और माता पिता को भी, चाहे लड़का है लड़की है, यही कहेंगे कि मेरी शादी हो जाएगी, आप चिंता ना करें। लेकिन यह शनि शादी नहीं हो जाए, होने देगा। तो इस बात पर भी ध्यान देवें कि उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में शनि तो नहीं। यदि श्रवण नक्षत्र में है तो हो सकता है जातक यह कहे कि और रिश्ते आएंगे और देखेंगे, कोई अच्छा रिश्ता देखें, ऑप्शन तो आ रहे हैं बहुत सारे, देख लेंगे। और बार बार नकारता रहेगा, बार बार मन में बदलाव होगा, रिश्ता कहीं तय हो गया तब भी वहाँ पर टूटने की स्थिति बनेगी, मन में बार बार परिवर्तन आएगा, क्योंकि श्रवण नक्षत्र का स्वामी चंद्रमा है। शनि श्रवण नक्षत्र पर सप्तम भाव में बैठा हुआ है, घर वालों की सुनेगा भी कम, ध्यान नहीं देगा तब भी दिक्कत है। घर वाले रिश्ता ढूंढेंगे लेकिन वह ध्यान नहीं देगा तो दिक्कत आएगी। श्रवण नक्षत्र पर शनि है अगर सप्तम भाव में, तो ऐसी स्थिति में वह मन के अनुकूल चलेगा, घर वालों पर ध्यान नहीं देगा, या रिश्ता आ रहा है तो नकारता रहेगा, देरी होती चली जाएगी। फिर धनिष्ठा नक्षत्र का शनि अगर सप्तम भाव में, तो फिर गुस्सा चिड़चिड़ापन रहेगा थोड़ा सा, शादी के बाद भी दिक्कत रहेगी और गुस्सा चिड़चिड़ापन रहेगा, जब भी विवाह की बात करेंगे समस्या रहेगी। तो इस विषय को भी जरूर समझें कि किस नक्षत्र पर बैठा हुआ है शनि सप्तम भाव में। वक्री है, शनि वक्री लिखा हुआ है तो समस्या और ज़्यादा बढ़ जाएगी। शनि यहाँ अष्टम का भी स्वामी है। इस कुंडली में अगर चंद्रमा मंगल गुरु की महादशा है, विशेषकर चंद्रमा मंगल की महादशा है, तो इस समय रिश्ते अगर आ रहे हैं तो ध्यान देवें, योग बन जाएगा। लेकिन यदि शनि की दशा है, बुध की दशा है या शुक्र की महादशा है, केतु की महादशा चल रही है और केतु भी कुंडली में अच्छी स्थिति में नहीं है, तो नौकरी व्यापार भी प्रभावित होगा। शनि बुध शुक्र इन ग्रहों की दशा कर्क लग्न में शुभ नहीं होती है, स्वास्थ्य भी प्रभावित होगा और जैसा काम आप चाहते हैं वैसा मिल नहीं पाएगा, उस कारण से भी विवाह बहुत सी बार नहीं हो पाता है। तो यहाँ बहुत सारी स्थितियाँ कुंडली में देखनी होती है कि दशाएं, दशा क्या चल रही है, शनि की स्थिति सप्तम में है, वक्री है, किस नक्षत्र पर है। लेकिन लग्न के स्वामी चंद्रमा को भी देखना जरूरी है। चंद्रमा पर शनि की दृष्टि जैसे मैं बता चुका हूँ, लेकिन यदि चंद्रमा राहु के साथ है तो स्थिति और ज़्यादा खराब हो जाएगी। विवाह के बाद भी तलाक जैसी स्थितियाँ हमने देखी है। चंद्रमा केतु के साथ है तब भी समस्या हो जाती है। चंद्रमा कुंडली में कहीं मंगल के साथ बैठा हुआ है तब भी थोड़ा सा वहाँ पर यह दिक्कत देता है, चंद्रमा कहीं न कहीं पीड़ा में है। हालाँकि काम धंधा अगर दशा अच्छी चल रही, चंद्रमा मंगल की महादशा है तो व्यापार, नौकरी आदि अच्छी चलेगी, लेकिन राहु की दशा मान लीजिए तो दिक्कत बढ़ सकती है। राहु कुंडली, इस कुंडली में किस भाव में बैठा हो उसको भी देखना जरूरी। लेकिन शनि, केवल एकमात्र शनि सप्तम बैठा हुआ है। अब शनि के लिए कहा गया कि जिस भाव में बैठ जाए उस भाव के फलों में कमी कर देता है। अब अपनी ही राशि पर शनि बैठा हुआ है, लेकिन नक्षत्र को देखना भी बड़ा जरूरी है, किस नक्षत्र पर है, ऐसी स्थिति क्यों बन रही है, किस प्रकार की बातें वह जातक कर रहा है, सारी बातों को समझकर और आप स्वयं भी पता लगा सकते हैं कि शनि इस नक्षत्र पर है तो ऐसी स्थिति बन रही, वास्तव में ऐसा योग बन रहा है। अब आप कहेंगे उपाय क्या करें, तो उपाय तो सबसे पहला उपाय तो यही है कि अगर आपकी जो संतान है, लड़का हो चाहे लड़की हो, उसकी कुंडली में इस प्रकार का योग है तो उसको संतान को भी चाहिए कि जागरूक हो जाए, माता-पिता भी जागरूक हो जाए। ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस भी ठीक नहीं है। आत्मविश्वास होना अच्छी बात है, लेकिन ज़्यादा आत्मविश्वास, बहुत सी बार हमने देखा है कि पैकेज करोड़ों में पैकेज है, ढाई करोड़ तीन करोड़, लेकिन उसके बाद भी शादी नहीं हो पा रही है, तो समस्या बढ़ जाएगी। तो सबसे पहला उपाय तो यही है बिना पैसे का कि रिश्ता आ रहा है, अच्छा रिश्ता है तो ध्यान देंगे तो विवाह हो जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि उपाय करें तो ज़्यादा खर्चे वाला कोई उपाय नहीं ना कर ना करें। ज़्यादा खर्चा करके कोई उपाय करेंगे तो लाभ नहीं मिल पाएगा। शनि के उपाय कर सकते हैं, शनि के वैदिक मंत्रों के जाप करवा सकते हैं, या स्वयं भी ओम शम शनिश्चराय नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं। भगवान शिव की आराधना कर सकते हैं, भगवान विष्णु की पूजा, दिनचर्या में पूजा पाठ को थोड़ा सा बढ़ाएं। चंद्रमा अगर राहु के साथ है तो राहु के उपाय भी कर सकते हैं। चंद्रमा केतु के साथ है तो केतु के वैदिक मंत्रों के जाप आसपास में कोई पंडित हो तो उनसे करवा सकते हैं, इनके दान भी कर सकते हैं। आजकल तो सारी सामग्री हर जगह सोशल मीडिया पर अवेलेबल है, किस ग्रह के क्या उपाय करें। तो शनि के उपाय तो है ही, लेकिन चंद्रमा किस ग्रह के साथ बैठा हुआ उसके उपाय भी ज़रूरी हैं। राहु केतु के साथ है तो ज़रूरी है। अगर चंद्रमा पर केवल शनि की ही दृष्टि है तो शनि के ही उपाय करने हैं। लेकिन दिनचर्या में पूजा पाठ को भी बढ़ाएं। जितना आप पूजा पाठ को बढ़ाएंगे अच्छी स्थिति रहेगी। लेकिन एक बात और नोट कर लें इस वीडियो को, अगर जिसने पूरा देखा होगा तभी समझ पाएंगे। गुरु मान लीजिए इस कुंडली में लग्न में बैठा हुआ है, ऐसी कुंडली में, या तीसरे भाव में बैठा हुआ है, या कुंडली के ग्यारहवें भाव में गुरु बैठा हुआ है, तो यहाँ गुरु सप्तम को देख रहा है। ऐसी बहुत सी स्थितियाँ हमने देखी है, वहाँ पर गुरु योग बना देता है। तो कुंडली में गुरु की स्थिति देखनी आवश्यक है। गुरु चंद्रमा के साथ बैठा हुआ तो वहाँ स्थिति कहीं सुधार वाली तो नहीं, उसको समझना भी जरूरी है। तो गुरु को भी देखना बहुत ज़रूरी है। शुक्र आनंद को देने वाला है, व्यक्ति आनंदित है या नहीं, शुक्र की स्थिति देखना भी जरूरी है। शुक्र कारक है।
तो व्यक्ति के जीवन में आनंद नहीं है तो कहीं ना कहीं शुक्र भी पीड़ित है, कमजोर अवस्था में है, उसको देखना भी बहुत ज़रूरी है। और विवाह में अगर बुद्धि नहीं लग रही है, दिमाग नहीं लग रहा है, तो वहाँ बुध को देखना भी ज़रूरी है। और अगर विवाह की जब भी बात होती है, व्यक्ति विवेक से बात नहीं कर रहा है तो गुरु को देखना बहुत ज़रूरी है। आज के समय में तो गुरु को देखना बहुत ज़रूरी है। गुरु अच्छा है तो वैवाहिक जीवन अपने आप अच्छा है। गुरु कहीं भी कुंडली में दूषित है तो आज के समय के जो युवा वर्ग हैं उनको तो हमने देखा है कि गुरु कहीं पीड़ित है तो विवेक की कमी होगी, चाहे कितने ही पढ़े लिखे हों, विवेक की कमी से, जल्दबाजी से कोई निर्णय लेंगे और उससे विवाह के बाद भी जो समस्याएं आती है गुरु के दूषित होने से होती है। तो ये सारी बातें समझनी आवश्यक है। अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि किसी व्यक्ति की कुंडली में इस प्रकार का योग है तो वह भी लाभान्वित ज़रूर होगा इसको देखकर, और समय रहते वह जागरूक भी हो जाएगा। तो इस योग को आपने समझा, देखा, कैसा लगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।